नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन का छपने से पहले ही लीक हुआ था पेपर। Bihar में सूखी 24 नदियां। Bihar के इस जिले में सीता माता के भव्य मंदिर का होगा निर्माण। NDA से नाराज Pasupati paras ने मंत्री पद से दिया इस्तीफा। सरफराज खान और ध्रुव जरेल को बीसीसीआई की सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में मिली जगह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar गृह विभाग के सचिव बने Pranav Kumar. चुनाव आयोग की ओर से Bihar गृह विभाग के एसीएस डॉक्टर एस सिद्धार्थ सहित अन्य राज्यों के सचिव को हटाने का आदेश दिया गया था और इसके बाद Bihar सामान्य प्रशासन विभाग ने एस सिद्धार्थ के स्थान पर Bihar गृह विभाग के सचिव के तौर पर साल 2008 बैच के आईपीएस अधिकारी Pranav Kumar को प्रभार सौंप दिया है। वहीं एस सिद्धार्थ को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रधान सचिव के तौर पर मुख्यमंत्री सचिवालय में नियुक्त किया गया। मालूम हो कि Pranav Kumar कारा एवं सुधार सेवाओं में महानिरीक्षक की जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। गृह विभाग की जिम्मेदारी मिलने के बाद भी उनके पास इस विभाग की जिम्मेदारी बनी रहेगी। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन का छपने से पहले ही लीक हुआ था पेपर। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन का छपने से पहले ही पेपर लीक हो गया था। ईओयू की ओर से इस बात की जानकारी दी गई है। साथ ही कहा गया है कि जब्त किए गए प्रश्न पत्र में किसी भी प्रकार का बारकोड नहीं था। बताया जाता है कि सॉल्वर गैंग के पास पेन ड्राइव में प्रश्नों की सॉफ्ट कॉपी पाई गई थी और ईओई की ओर से शक जाहिर की गई है कि परीक्षा का संचालन से जुड़ा हुआ कोई अहम व्यक्ति इस पेपर लीक कांड में शामिल हो सकता है। वहीं परीक्षा के प्रश्न पत्र की छपाई करने वाली एजेंसी और प्रिंटिंग प्रेस दोनों को लेकर जांच की जा रही है। कहा जा रहा है कि परीक्षा के संचालन से जुड़ा हर शख्स जांच के दायरे में है। मदरसों के शिक्षकों के वेतन के लिए सरकार ने राशि की आवंटित। मदरसों के शिक्षकों के वेतन के लिए सरकार ने राशि आवंटित कर दी है। इसके लिए 150 करोड़ की राशि आवंटित हुई है। बताया जाता है कि ईद से पहले इन्हें वेतन दे दिया जाएगा। वहीं इस राशि के बारे में यह आदेश दिया गया है कि इसे दूसरे कामों के लिए खर्च नहीं किया जाए। मालूम हो कि इससे पहले मदरसा और संस्कृत बोर्ड को भंग कर दिया गया था और इसे लेकर शिक्षा विभाग की ओर से अधिसूचना भी जारी हुई थी। वहीं अगले दो महीने के अंदर आयोग के पुनर्गठन की बात कही गई है। आयोग मामलों के प्रबंधन के लिए प्रशासक की नियुक्ति की जाएगी। ये राज्य सरकार के सचिव स्तर के पदाधिकारी होंगे। Bihar में सूखी 24 नदियां। Bihar में 24 नदियां सूख गई है। इन नदियों के 670 किलोमीटर के एरिया में गाद भर चुका है। इधर सरकार की ओर से भी कुछ नदियों के गाद को हटाने की योजना बनाई गई है, लेकिन नदियों को सूखने से बचाने का प्रयास अब तक कारगर साबित नहीं हुआ है। वहीं आपको बता दें कि सूखी हुई 24 नदियों की लंबाई कुल नौ सौ छियासी किलोमीटर है। इसके करीब 670 किलोमीटर के एरिया में गाद भर चुका है। कभी नदियों में पूरे तरीके से पानी लबालब भरा हुआ करता था। आपको बता दें कि उत्तर Bihar की 16 और दक्षिण Bihar की कुल 8 नदियां सूख चुकी है। Holi पर Bihar को मिली 13 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों की सौगात। Holi के मौके पर Bihar को पूर्व में घोषित ट्रेनों के साथ ही 13 जोड़ी और नई ट्रेनों की सौगात दी गई है। Holi को लेकर राज्य में कुल चौसठ ट्रेनों की घोषणा हो चुकी है। फिलहाल Muzaffarpur Secunderabad express special, Saharsa Sirhind express special, Visakhapatnam Patna express special, New Tinsukia Jaynagar Holi special, Kolkata Jaynagar Holi special, Sealdah Gaya Holi special, doctor Ambedkar Nagar Patna Indore Holi special, Dibrugarh Gorakhpur new Jalpaiguri Gorakhpur Holi special, Katihar Ranchi Holi special, new, new Jalpaiguri Asansol Holi special, Sealdah Gorakhpur Holi special, Valsad Malda town Holi special के परिचालन की घोषणा हुई है। मुजफ्फरपुर बनेगा Bihar का इंडस्ट्री हब। Bihar का मुजफ्फरपुर जिला इंडस्ट्री हब के रूप में विकसित होने जा रहा है और इस जिले में छोटे से लेकर बड़े उद्योग का जाल बिछाया जा रहा है। सरकार की नई औद्योगिक नीति ने मुजफ्फरपुर में डेवलपमेंट के रास्ते को खोल दिया है। यहाँ उद्योग विभाग की ओर से उद्योगपतियों को कई तरह की सुविधा भी मुहैया कराई जा रही है। यहाँ फैक्ट्रियों की संख्या में इजाफा हुआ है। जिले के महवल औद्योगिक क्षेत्र में 140 करोड़ की लागत से लेदर पार्क को विकसित किया जाएगा। उद्योग विभाग ने इसके लिए औपचारिकता को पूरा कर लिया है। नई औद्योगिक नीति से यहाँ विकास का रास्ता खुल चुका है। Bihar बोर्ड बारहवीं का रिजल्ट जल्द होगा जारी। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति बारहवीं के परीक्षा परिणाम को जारी करने की तैयारी में जुटा हुआ है और फिलहाल बोर्ड ने तारीखों को लेकर ऐलान नहीं किया है, लेकिन संभावना जताई जा रही है कि 20 मार्च को रिजल्ट की घोषणा कर दी जाएगी। बारहवीं के बाद दसवीं के रिजल्ट की घोषणा होगी और बारहवीं के परीक्षा परिणाम की घोषणा के बाद छात्र और छात्राएं Bihar बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट results dot Bihar board online dot com पर रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। वहीं Bihar बोर्ड के रिजल्ट से जुड़ी जानकारी बोर्ड के X account at the rate official B S E B पर भी शेयर की जाएगी। Bihar के इस जिले में सीता माता के भव्य मंदिर का होगा निर्माण। अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण के बाद Bihar के सीतामढ़ी जिले में माता सीता का भव्य मंदिर बनाया जाएगा। इस जगह को सीता माता का जन्मस्थली कहा जाता है। यहाँ मौजूदा मंदिर के पास 50 एकड़ का जमीन अधिग्रहण करने का निर्णय लिया गया है और जानकारी के अनुसार Bihar कैबिनेट में शुक्रवार को ये अहम फैसला लिया गया। भाजपा के नेता कामेश्वर सिंह का इस मामले में कहना है कि माता सीता के लिए सीतामढ़ी वही है जो राम के लिए अयोध्या है। वहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सचिव एस सिद्धार्थ ने कहा है कि सरकार मंदिर का निर्माण नहीं करवा सकती है, लेकिन इस मुद्दे को उठाया गया है। इस कारण सरकार इसके लिए भूमि अधिग्रहण कर रही है।
पटना और मधुबनी में लगेगा सीमेंट प्लांट। Bihar के पटना और मधुबनी में सीमेंट प्लांट लगेगा। इस प्रस्ताव को क्लियरेंस मिल चुका है। इसके साथ ही गोपालगंज में इथेनॉल फैक्ट्री का भी निर्माण होगा। Bihar राज्य निवेश प्रोत्साहन परिषद की ओर से इसके लिए निवेश के लिए इच्छुक करीब एक दर्जन प्रस्तावों को मंजूरी दी गई है। आपको बता दें कि राजधानी के दनियावा में अल्ट्राटेक सीमेंट कंपनी तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का निवेश करेगी और इस साल से उत्पादन की भी संभावना जताई गई है। वहीं जेके लक्ष्मी सीमेंट की ओर से मधुबनी में तीन सौ उनतीस करोड़ के प्लांट का प्रस्ताव है। गोपालगंज में दो इथेनॉल प्लांट लगाने को क्लियरेंस दे दिया गया है। NDA से नाराज पशुपति पारस ने मंत्री पद से दिया इस्तीफा। NDA से नाराज पशुपति पारस ने केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। लोकसभा चुनाव 2024 में NDA के सीट बंटवारे में उन्हें जगह नहीं दी गई और उसके बाद केंद्रीय मंत्री और लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख पशुपति पारस ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और इसके साथ ही वो NDA से भी अलग हो चुके हैं। पशुपति पारस ने NDA से बाहर होने की घोषणा की है। फिलहाल उन्होंने अपने आगे की रणनीति का खुलासा नहीं किया है। चर्चा हो रही है कि पशुपति पारस राजद के संपर्क में है, लेकिन चल रही मीडिया खबरों के अनुसार यहां भी बात बनने की संभावना कम जताई जा रही है। पशुपति पारस के महागठबंधन में शामिल होने को लेकर कोई अंतिम फैसला फिलहाल नहीं लिया गया है। सुशील मोदी ने महागठबंधन पर कसा तंज। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने महागठबंधन पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि NDA में बिना विवाद के सीटों का बंटवारा होने का मतलब है कि लोकसभा चुनाव में 400 पार के करीब पहुंचना। सीटों का बंटवारा करके NDA ने बढ़त हासिल की है। वहीं विपक्ष की महीनों की कोशिश नाकाम होती नजर आ रही है। सुशील मोदी ने आगे कहा कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके वादों पर भी कोई भरोसा नहीं करता है। सुशील मोदी ने बताया कि भाजपा ने लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने से पहले ही दो सौ सड़सठ सीटों पर अपने उम्मीदवार तय कर लिया था। chirag Paswan ने पशुपति पारस को लेकर दिया बयान। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई से सांसद chirag Paswan ने पशुपति पारस को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि वो हमारे परिवार के बड़े सदस्य हैं। मेरे दिवंगत पिता रामविलास पासवान के बाद वो परिवार के वरिष्ठ सदस्य हैं। ऐसे में उन्हें फैसला लेना है और अपने आगे की रणनीति को लेकर वही जवाब देंगे। मुम पैच जमुई सांसद ने कहा है कि सीएम नीतीश कुमार और उन्होंने अपनी अपनी सीटों को छोड़ दिया। इसका कारण है कि एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुर्सी आसान हो सके। हम सभी का एक ही लक्ष्य है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव में NDA की प्रचंड जीत हो।
BPSC पेपर लीक मामले में प्रशांत किशोर ने दिया बयान। Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक होने का मामला तूल पकड़ता नजर आ रहा है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने BPSC के कार्य प्रणाली पर सवाल खड़े किए हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि Bihar में प्रश्न पत्र लीक हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है, बल्कि बिना प्रश्न पत्र लीक हुए परीक्षा का आयोजन होना बड़ी बात है। जन सुराज के संयोजक ने कहा है कि राज्य में ये रोजमर्रा की घटना बन चुकी है। मालूम हो कि BPSC पेपर लीक मामले में झारखंड के हजारीबाग से 270 लोग पकड़े गए और उसके बाद ईओयू मामले की जांच कर रही है। दिल्ली में आला कमान से मुलाकात के बाद सीएम नीतीश कुमार प्रत्याशी का नाम करेंगे तय। दिल्ली में आला कमान से मुलाकात के बाद सीएम नीतीश कुमार प्रत्याशी का नाम तय करेंगे। Bihar NDA में सीटों का बंटवारा हो गया और राज्य के 40 लोकसभा सीटों में से 17 भाजपा, 16 जदयू, 5 chirag Paswan की पार्टी एलजेपीआर और एक एक सीट मांझी और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आरएलएम को दी गई है। इस फैसले के बाद सीएम नीतीश कुमार दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं और इसके बाद चर्चा की जा रही है कि सीएम नीतीश कुमार NDA के नेताओं से मुलाकात के बाद प्रत्याशियों के नाम तय करेंगे। हालांकि जदयू की ओर से संभावना जताई गई है कि पिछले कुछ उम्मीदवारों को रिपीट किया जा सकता है। सरफराज खान और ध्रुव जुरेल को बीसीसीआई की सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में मिली जगह। भारत के नए बल्लेबाजी के स्टार सरफराज खान और विकेटकीपर ध्रुव जुरेल को इंग्लैंड बनाम भारत के टेस्ट सीरीज में अच्छा प्रदर्शन करने पर इनाम मिला है। इन दोनों ही खिलाड़ियों को बीसीसीआई की सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में शामिल किया गया। इन्हें वार्षिक रिटेनरशिप फीस में शामिल किया गया है। इन दोनों ने तीन टेस्ट खेलने के दौरान मानदंड को पूरा किया। आपको बता दें कि 28 फरवरी को इससे पहले बीसीसीआई ने लिस्ट जारी किया था और उस दौरान प्लेयर कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में 30 खिलाड़ियों को शामिल किया गया था और अब इसके बाद इसमें दो अन्य खिलाड़ी का नाम शामिल किया गया है। बीसीसीआई की सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में क्या ईशान किशन को भी शामिल करना चाहिए? आप अपनी राय हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर बताएं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद शकीर हुसैन, रंजीत मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, राहुल कुमार, नौशाद रजा, गोनर शर्मा, नीलम कुमारी, उमेश श्रीदेव, नवल किशोर झा, अनवर करीम खान, धर्मेंद्र कुमार, सुशील कुमार मोदी, राजकिशोर महतो, संजय कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Pasupati paras के केंद्रीय मंत्री पद के इस्तीफा देने पर आपकी राय क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। अभी के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।